परिचय क्या तुम कुछ लिखोगी? हाँ, मुझे बताओ क्या लिखना है? तो लिखो, एकस एक संख्या है एकस में स्वायम, एकस गुणा करने पर जो संख्या हमें मिलेगी मेरे पास ठीक उतनी ही किताबें है ठीक है अब तुम्हारे पास जो संख्या है वो एकस से दो गुनी है और हमारे मित्र के पास दो किताबें है अब सभी किताबों की संख्या जोड़ लो और बताओ कि तुम्हें क्या व्यांजट मिला रुको, मुझे कहीं लिखने दो एक संख्या एकस है यदि हम X में स्वायम X का गुणा करें, तो हमें X वर्ग मिलता है. इसलिए हमारे पास X वर्ग किताबें हैं. और मेरे पास जो संख्या है, वो दो X है. और हमारे मित्र के पास दो किताबें हैं. ठीक, और इनके योग से हमें ये व्यनजक मिलेगा. क्या तुम जानती हो कि व्यनजक किसे कहते हैं? नहीं, लेकिन मुझे बहुत सुरुची पूर्ण लग रहा है. ये प्राश्नेक बहुपद था. आओ मैं तुम्हें विस्तार से समझाती हूँ. उद्देश लिखना और बहुपदों से संबंधित प्रश्नों को हल करना. एक चर राशी वाले बहुपद एक बहुपद केवल जोड़े, घटाएं या गुणा किया जा सकने वाले पदों से बनता है. एक बहुपद ऐसा दीखता है. बहुपद बहु और पद से मिलकर बना है, जिसका मतलब है कई पद. एक बहुपद में निमन लिखित हो सकते हैं, अचर राशी जैसे तीन, घटा पीस या एक पटे दो, चर राशी जैसे एक्स और वाई, घादांक जैसे वाई वर्ग में दो, लेकिन सिर्फ शुन ने एक, दो, तीन इत्यादी. एक चर राशी में बहुपद वह बहुपद होता है, जिसके व्यन्जक में सिर्फ एक चर राशी होगी. जैसे दो, एक्स वर्ग जमा एक्स, वाई की खा तीन, जमा वाई, जमा एक इत्यादी. परिभाशाएं गुणांक चार एक्स वर्ग को एक पद भी कहा जा सकता है. दो पदों वाले बहुपद जैसे दो एक्स जमा वाई या एक्स वर्ग घटा चार को दो इपद भी कहा जा सकता है. तीन पदों वाले बहुपद जैसे दो एक्स जमा वाई जमा जेड या एक्स की घट चार जमा चार एक्स वर्ग घटा चार को त्रीपद भी कहा जा सकता है. अंश बहुपद के किसी भी व्यानजक के सबसे बड़े घातांक को उस बहुपद का अंश कहते हैं. किसी भी बहुपद का अंश जानने के लिए आपको उसका सबसे बड़ा घातांक निकालना होगा. चलिए अगली स्क्रीन में बहुपत का घातांक निकालना सीखते हैं उधारण 4x वर्ग जमा 6x जमा 5 इस बहुपत के तीन पद हैं पहला 4x वर्ग है दूसरा 6x और तीसरा 5 है पहले पद का घातांक 2 है दूसरे पत का घातांग एक है क्योंकि 6X बराबर 6X की घात एक है तीसरे पत का घातांग शुन है क्योंकि 5 बराबर 5X की घातांग शुन है और किसी भी चर अचर राशी का घातांग यदि शुन है तो वह राशी हमेशा एक के बराबर होगी इस प्रकार 5X की घातांग 0 बराबर 5 गुणा X की घातांग 0 बराबर 5 गुणा 1 बराबर 5, चूंकि सबसे बड़ा घातांग 2 है, इसलिए 4X वर्ग जमा 6X जमा 5 का अंच 2 होगा. बहुपद का अंच वह बहुपद जिसका अंच 1 हो, रेखिये बहुपद कहलाता है, इसका समाने सरूप AX जमा B है, जहां A और B अचर राशिया हैं और A 0 के बराबर नहीं है. बहुपद जिसका अंच 2 हो, रेखिये बहुपद कहलाता है, इसका समाने सरूप AX वर्ग जमा BX जमा C है, जहां A, B और C अचर राशिया हैं और A 0 के बराबर नहीं है. वह बहुपद जिसका अंच 3 हो, त्री घात ये बहुपद कहलाता है, इसका समाने सरूप AX की घात 3 जमा BX वर्ग जमा CX जमा D है, जहां A, B, C और D अचर राशिया हैं और A 0 के बराबर नहीं है. यदि किसी बहुपद में सभी अचर राशियां 0 हैं, अर्थात A 0 बराबर A1 बराबर A2 बराबर A3 बराबर इत्याती बराबर AN बराबर 0 तो वह बहुपद 0 बहुपद कहलाता है. 0 बहुपद को 0 से दर्शाते हैं. 0 बहुपद का अंश परिभाशित नहीं है. बहुपद के 0 बहुपदों की चर राशियों के आधार पर हम उन्हें P, X, Q, X, P, Y आधी तरह से दिखाते हैं. उधारनार्थ P, Y, बराबर Y की घात 3, जमा Y, जमा 1, R, Y, बराबर 2, घटा Y, घटा Y वर्ग, जमा 6, Y की घात 5. अब इस बहुपद को देखें, Q, Y बराबर 2, Y की घात 3, घटा 5, Y वर्ग, जमा 3, Y, घटा 6. यदि हम Y कमान एक रखतें, तो हमें यह प्राप्थ होगा, जो 2, घटा 5, जमा 3, घटा 6, यानि घटा 6 के बराबर होगा. इसलिए Y बराबर एक रखने पर Q, Y कमान घटा 6 होगा. अब हमें PY बराबर Y जमा 1 को हल करना चाहिए. Y कमान एक रखने पर हमें P बराबर 2 प्राप्थ होगा. अब Y कमान रिन एक रखने पर हमें P रिन एक बराबर रिन एक जमा 1 मिलता है, जो 0 के बराबर है. चुकि P गटा एक बराबर शुन्य है इसलिए हम कह सकते हैं कि बहुपद P Y का शुन्य गटा एक है बहुपदों के शुन्य को बहुपदों का मूल भी कहते हैं एक अशुन्य अचर बहुपद का कोई शुन्य नहीं होता एक रेखिये बहुपद का केवल एक शुन्ने होता है उधारण देखिये और बताईए कि घटा चार और चार बहुपद एक्स घटा चार के शुन्ने हैं या नहीं हल माना की PX बराबर X घटा चार घटा चार के मान को प्रतिस्थाफित करने पर हमें P घटा चार बराबर घटा चार घटा चार बराबर घटा आठ मिलता है चार के मान को प्रतिस्थाफित करने पर हमें P4 बराबर 4 घटा चार बराबर शुन्ने मिलता है हम देख चुके हैं कि P घटा चार बराबर घटा आठ और P चार बराबर शुन है इसलिए चार तो X घटा चार का शुन है लेकिन घटा चार नहीं है चलिए अब हम बहुपद Q यू बराबर दो यू जमा एक का शुने निकालते हैं हल किसी भी बहुपद का शुने निकालना किसी समीकरण को हल करने जैसा ही है इसलिए हम P X बराबर शुने को हल करेंगे इसलिए दो यू जमा एक बराबर शुने हमें यू बराबर घटा एक बटा दो यह परिणाम देता है इसलिए घटा एक बटा दो बहुपद दो यू जमा एक का शुने है शेशफल प्रमय अंक गणित में हम कैसे भाग देते थे जहां हमें याद है उधारणार्थ साथ को दो से भाग देने पर तीन आता है और शेशफल एक बचता है भाग के प्रतेख हिस्से का एक नाम है भाज्य, भाजक, भागफल, शेशफल इसे इस रूप में भी लिखा जा सकता है भाज्य, पराबर, भाजक, गुणा, भागफल, जमा, शेशफल ठीक इसी तरह हम बहुपदुन को भी विभाजित कर सकते हैं उधारणार्थ पांच एक्स की घात तीन, जमा, एक्स वर्ग, जमा, एक्स, बटे एक्स जहां हम माल लेते हैं कि एक्स पराबर पांच एक्स वर्ग, जमा, एक्स, जमा, एक्स पांच एक्स की खात तीन, जमा, एक्स वर्ग, जमा, एक्स के गुणन अब देखते हैं कि शेश भल प्रमय क्या कहता है। उधारण PX में QX से भाग दीजे जहां PX पराबर X की घा 3 घटा 6X वर्ग जमा 11X घटा 6 और QX पराबर X घटा 1 है। हम इसे इस तरह भी लिख सकते हैं। अगले चरण में बहुपत के पहले पद में सबसे अधिक घातांक वाला पद पहला पद होगा। गुणांक के X वाले हिस्से से भाग देना होगा। इस इस्तिती में X की घात 3 में X से भाग देने पर X वर्ग मिलेगा जिसे आप भाग चिन्ह के शीर्ष पर लिखेंगे। अगले चरण में आप उस पद को भाजक से गुणा करेंगे जो आपने भाग चिन्ह के शीर्ष पर लिखा है। इस इस्तिती में आप घन X घटा वर्ग X पाने के लिए X घटा एक का वर्ग X से गुणा करेंगे। इसके बाद इसे विभाजन पंक्ती के अंतरगत घटाएंगे। घटाने से आप उस पद से छुटकारा पा जाएंगे जिसका घातांग सबसे अधिक होगा। जिससे बहुपत का आकार छोटा हो जाएगा और जो एक शेश फल होगा। अब हमारे पास एक नया बहुपत है जिसके लिए हम दूसरा चरण दोहराएंगे। इस उधारण में हम पांच X वर्ग में X से भाग देंगे। और परिणाम घटा पांच X को उस पद के साथ चोड़ देंगे जो पहले से भाग चिन के शीश पर है। अब हम तीसरे चरण को दोहराएंगे। अभी जो परिणाम भाग चिन के शीश पर है जो हमें चोड़ने के बाद मिला है उसमें हम पूरे भाजक से गुणा करेंगे। और फिर बहुपत को भाग देने के बाद जो हमें मिला है उसे गुणन फल में से घटा देंगे। अब भाग चिन्ह में हमारे पास एक नया बहुपत है जैसा कि आप पहले ही अनुमान लगा चुके होंगे कि बहुपत के पहले पत को हम भाजक के एक से हिस्से से विभाजित करके दूसरे चरण को दोराएंगे अब जो भी भाग पलाएगा उसे भाग चिन्ह पर पहली से ही इस्थित परिणाम के साथ जोड़ दीजिए अब हम सबसे आखिर में चोड़े काई पद में पूरे भाजक से गुणा करेंगे और फिर विभाजित बहुपत में से प्राप्त परिणाम को घटा देंगे एक नया बहुपत प्राप्त करने के लिए घटाने वाला चरण दोहराएंगे यहाँ प्राप्त शेश भल शून्ने है क्योंकि हम PX को गुनक X रिन एक से पूरी तरह विभाजित कर चुके हैं यदि आप इस चरण तक पहुँच चुके हैं तो आपको परिणाम मिल चुका है क्योंकि किसी में भी 0 से भाग देने पर हमें 0 नहीं मिलेगा दो X की खाद 4 जमा X की खाद 3 घटा X वर्ग जमा X जमा 3 में X घटा एक से भाग देने पर शेश भल क्या होगा हल यहां PX बराबर 2X की खाद 4 जमा X की खाद 3 घटा X वर्ग जमा X जमा 3 और X घटा 1 का 0 ने 1 है इसलिए P1 बराबर 2X की खाद 4 जमा 1 की खाद 3 घटा एक वर्ग जमा 1 जमा 3 बराबर 6 इसलिए शेश भल प्रमय के अनुसार 2X की खाद 4 जमा X की खाद 3 घटा X वर्ग जमा X जमा 3 में X घटा 1 से भाग देने पर शेश भल 6 होगा बहुपत का गुड़न खंड गुड़न फल प्रमय यदि PX एक बहुपत है जिसका अंश N बढ़ा है एक से जहां N बराबर 1 है और A कोई भी वास्तविक संख्या है तो यदि P A बढ़ाबर 0 है तो X घटा A PX का एक गुड़न फल होगा और यदि X घटा A PX का गुड़न फल है तो P A बढ़ाबर 0 होगा गुड़न फल के उधारण उधारण बहुपत 2X का वर्ग घटा 5X जमा 3 का गुड़न खंड कीजिए हल माना F X बढ़ाबर 2X वर्ग घटा 5X जमा 3 है चलिए प्रयत्र और तुरूटी विथी द्वारा X बढ़ाबर 1 की जांच करते हैं इसलिए F1 बढ़ाबर 2X का वर्ग घटा 5X जमा 3 बढ़ाबर 2X जमा 3 बढ़ाबर 0 गुड़न फल प्रमय के नुसार यदि F1 बढ़ाबर 0 है तो X घटा 1 बहुपद FX का गुड़न खंड होगा इसलिए X घटा 1 दिये गए बहुपद का गुड़न खंड होगा दिये गए बहुपद में X घटा 1 से भाग देने पर हमें 2X घटा 3 मिलता है इसलिए दिये गए बहुपद के गुड़न खंड X घटा 1 और 2X घटा 3 होगे बीज गणितिये चिन्न यहां कुछ बीज गणितिये चिन्न हैं हम जिन्हें पहचानना सीखेंगे उधारन सीधा सीधा गुणा किये बिना 107 गुणा 104 का मान बताईए हल समी करण की गणना करके हल करने पर हमें 11128 प्राप्थ होगा क्या आप चानते हैं बहुपदिये गुणंखंड के वास्तविक्षून्यों की संख्या बहुपद के अंश से अधिक नहीं होती एक बहुपद के वास्तविक्षून्यों की संख्या उस बहुपद के अंश के बराबर या अंश से दू के गुणन फल में कम की संख्या के बराबर होगी इसलिए छै अंश के बहुपद के वास्तविक्षून्यों की संख्या छै, चार, दू या शून्य होगी तथा पांच अंश के बहुपत के वास्तविक्षून्यों की संख्या पांच, तीन या एक होगी विशम अंश के सभी बहुपतों का कम से कम एक वास्तविक्षून्य होता है यह तथे उपर कही गई बातों के आधार पर निकला है किसी बहुपद का सबसे बड़ा अंज, टर्निंग पॉइंट्स, कम से कम एक अधिक होना चाहिए सारा अंज आए, हमने जो कुछ सीखा है, उसे संक्षेप में दोहराएं एक बहुपद PX, एक चर राशी X में, X रूपों में एक बीच ये अभिव्यक्ति है PX बराबर ANXN जमा AN घटा एक, X की घात N घटा एक जमा इत्याती जमा A2X वर्ग जमा A1X जमा A0 जहां A0, A1, A2 इत्याती AN अचर राशिया है और AN जो बराबर नहीं है शुन्ने के एक पद के बहुपद को एक पद कहते हैं, दो पदों के बहुपद को दुई पद कहते हैं, तीन पदों के बहुपद को त्री पद कहते हैं, एक अंश के बहुपद को रेखिये बहुपद कहते हैं, दो अंश के बहुपद को वर्गिये बहुपद कहते हैं, तीन अंशों के बहुपद को त्री घात ये बहुपद कहते हैं यदि P A बराबर 0 है तो एक वास्तविक संख्या A एक बहुपद P X का 0 होगी इस इस्थिति में A समिकरण P X बराबर 0 का मूल कहा जाता है एक चर्राशी वाले हर रेखिये बहुपद का एक विशिस्ट शूने होता है एक अचर्राशी जो शूने नहीं है इसके बहुपद का कोई शूने नहीं होता और हर वास्तविक संख्या का शूने बहुपद का एक शूने है शेशफल प्रमय PX कोई बहुपद है जिसका अंश A किया उससे बड़ी कोई भी वास्तविक संख्या है यदि PX में रेखिये बहुपद X घटा A से भाग दिया जाए तो शेशफल P A बशता है गुणन फल प्रमय यदि P A बराबर 0 है तो X घटा A PX का एक गुणन फल होगा और X घटा A PX का गुणन फल है तो P A बराबर 0 होगा छूपडरो तो P A C T